Hello everyone, welcome to computer warriors. आज हम लोग GST स्टार्ट करेंगे। फाइनली GST स्टार्ट होने वाला है। आज के लेक्चर में समझेंगे GST होता क्या है, कैसे आया, उसका वर्क और फंक्शन क्या है एंड टैली में कैसे GST का यूजेस होता है, वो सभी कुछ आज समझेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। GST, GST होता क्या है, GST का फुल फॉर्म क्या होता है? गुड्स एंड सर्विस टैक्स। और GST किस लिए आया था? वन टैक्स वन नेशन को प्रमोट करने के लिए GST को लाया गया। Next type of GST. GST कितने टाइप्स के होते हैं? थ्री टाइप्स के। पहला CGST, SGST and UTGST। CGST means central goods service and tax, okay. SGST state goods and service tax और IGST integrated goods and service tax. तो तीनों में डिफरेंस क्या है? CGST सेंटर पे लगते हैं, SGST स्टेट पे और IGST इंटीग्रेटेड। अब सर सेंटर पे लगते हैं मीन्स क्या, नहीं समझ में आया, समझना है आते हो समझे? ओके, तो सुनिए, मान लीजिए गुजरात में मैंने प्रोडक्ट बनाया बेचा, गुजरात में ही, तो मुझे दो टैक्स देने पड़ेंगे, एक CGST and SGST। क्यों सर? गुजरात कहाँ पे है? इंडिया में, इंडिया सेंटर है। तो पहला CGST देना पड़ेगा जो सेंट्रल गवर्नमेंट को देना पड़ेगा एंड SGST जो स्टेट गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। ये दोनों GST देने के बाद हम अपना गुड्स का प्रोडक्शन और बेच सकते हैं। CGST सेंटर को देना पड़ता है, SGST स्टेट को। अब IGST क्या होता है सर? सपोज गुजरात एक माउस बना रहा है, वो क्या कहाँ इंपोर्ट कर रहा है? बिहार में, ठीक है। इस माउस का इम्पोर्टेशन कहाँ हो रहा है? बिहार में हो रहा है। अब IGST कैसे इसमें लागू होगा? IGST का काम है जो डेस्टिनेशन प्लेस है वहाँ से उसे GST देगा एंड सेंटर को GST देगा। IGST दो पार्ट में डिवाइडेड है, एक CGST जो सेंटर के पास जा रहा है, दूसरा जो डेस्टिनेशन प्लेस है, मतलब जो गुजरात से बिहार में जो प्रोडक्ट गया तो बिहार वाले को GST मिलेगा, बिहार गवर्नमेंट को वो GST मिलेगा, उसे कहते हैं IGST। अब सर GST IGST में तो सेंटर को कितना परसेंट मिलेगा और बिहार को कितना परसेंट मिलेगा? IGST अगर 18% होगा तो 9% सेंट्रल गवर्नमेंट को और 9% बिहार गवर्नमेंट को मिलेगी, ठीक है। एंड GST का कैलकुलेशन कितने परसेंट पे होते हैं? 0% मतलब जिसमें GST नहीं लगता हो, उसके बाद 5%, then 12%, then 18% and 28%, ठीक है। GST कैलकुलेशन समझ में आ गया कैसे कैसे परसेंटेज डिस्ट्रीब्यूशन होता है। अब हम लोग देखेंगे सिलेबस कि GST में पढ़ना क्या क्या है, कैसे कैसे पढ़ना है, किस स्टेप वाइज पढ़ना है। पहले हम लोग क्या पढ़ेंगे? Financial year from 1 April 2020 to 31 March 2021। यहाँ पे 2018 वो मिस्टेक है, वहाँ 2021 होगा। अब इसमें क्या क्या पढ़ेंगे? टैक्सेशन सिस्टम पढ़ेंगे, GST का कैसे कैसे टैक्स इनपुट होता है, SGST, CGST, ITGST। अभी तो मैंने ब्रीफ एग्जांपल बताया कि SGST क्या होता है, CGST, IGST क्या होता है।
अभी तो डिटेल पढ़ना बाकी है। देन क्रिएट करना सीखेंगे। क्या क्रिएट करना सीखेंगे sir? Godown, stock item, stock group, unit and measure. आप लोग अगर पहले से मेरा क्लास करते आओ तो आपको पता होगा स्टॉक आइटम, स्टॉक ग्रुप और यूनिट ऑफ मेजर बनाना आप सभी को आता है। गोडाउन बनाना हम लोग एक्स्ट्रा सीखेंगे और बाकी रिमेनिंग भी सीखेंगे। जो पहले क्लास नहीं किए तो कोई दिक्कत नहीं, आज से अगर आप क्लास करें तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी। फिर हम लोग क्या क्रिएट करना सीखेंगे? Cost category and cost centre, ठीक है। देन हमारा क्या है? ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन जनरल एंट्री बारह मंथ। मतलब जैसे मैंने सर्विस ऑर्गेनाइजेशन किया, ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन किया, उसी तरह ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन विथ GST के साथ हम लोग बारह मंथ्स की एंट्रीज देखेंगे, ठीक है। डिस्काउंट कैसे इम्पोज करते हैं, इंटरेस्ट कैसे इम्पोज किया जाता है, वो सब सीखेंगे। परचेज रिटर्न, सेल्स रिटर्न, ये सब कुछ सीखेंगे। क्रेडिट नोट कैसे बनाते हैं, डेबिट नोट कैसे बनाते हैं, वो सब सीखेंगे। क्रेडिट नोट और डेबिट नोट एक वॉचर होते हैं, ठीक है। Inventory report, stock summary, tax report, ये सारे रिपोर्ट कैसे बनाते हैं वो सब भी हम लोग सीखेंगे। क्लोजिंग एंड ओपनिंग बैलेंस ये भी सीखेंगे, ये बताया गया फिर भी मैं बताऊंगा। And payroll management, payroll management भी सीखेंगे, समझे। इतना कुछ हमें GST में पढ़ना है, ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन विथ GST में पढ़ना है। अब यहाँ से हमारा क्वेश्चन स्टार्ट हो जाता है कि एक कंपनी बनेगा, उसमें कंपनी को पहले सेटअप किया जाएगा, बेसिक रिक्वायरमेंट पूरी की जाएगी, देन फिर GST बाद में आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले लोग क्या करते हैं, यहाँ तक समझ गए, यहाँ तक कोई दिक्कत? GST क्या होता है समझ में आ गया। गुड्स एंड सर्विस टैक्स, जो वस्तुओं और सर्विस में जो टैक्स लगता है उसे GST कहते हैं। अब हम लोग Tally को ओपन करेंगे, कंपनी क्रिएट करेंगे और उसका बेसिक क्राइटेरिया पूरा करेंगे। कंपनी इन्फो में आ गया। अब हम लोग कहाँ जाएंगे, क्रिएट कंपनी में एंटर करेंगे। क्रिएट कंपनी में एंटर करने के बाद हमसे नेम पूछा जाए, कंपनी का नाम क्या होगा, टाटा, और ब्रैकेट में GST लिख देते हैं क्योंकि हम लोग GST पढ़ रहे हैं ना। कंपनी का नाम क्या है, टाटा GST। और मेलिंग नेम में किसका नाम रहेगा, रतन टाटा, ओके, जो ऑनर है, किसके ऑनर है, टाटा इंडस्ट्रीज के। एड्रेस क्या रहेगा, सिंपली मैं यहाँ पे राजस्थान कर देता हूँ। कंट्री इंडिया, आई प्रेस करके इंडिया को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। देन स्टेट, स्टेट हो जाएगा राजस्थान। पिन कोड, पिन कोड तो मुझे नहीं पता, लेकिन मैं अपने तरफ से एक पिन कोड डाल दे रहा हूँ, ठीक है। फ़ोन नंबर अपने अकॉर्डिंग फ़ोन नंबर डालेंगे, देन मोबाइल नंबर डालेंगे, देन फैक्स नंबर डालेंगे, देन ईमेल आईडी डालेंगे, टाटा डॉट कॉम वेबसाइट डालेंगे। अब फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट कब से होगा, financial year beginning from 2020 फाइनेंशियल ईयर कहाँ से स्टार्ट हो रहा है? 2022 से, करेंट डेट से। Okay, beginning from book, book कहाँ से स्टार्ट हो रही है? जो बुक का स्टार्टिंग होगा वो 1 अप्रैल 2022 से होगा, ठीक है। तो वहाँ डेट सेम है। देन सिक्योरिटी कंट्रोल अभी जीरो रखेंगे, सिक्योरिटी कंट्रोल बाद में अच्छे से बताएंगे और मैंने बताया भी है, ठीक है। बाकी एंटर एंटर करके कंपनी को क्रिएट कर देंगे। अब ये देखिए हमारा टाटा जीएसटी कंपनी क्रिएट हो गया। अब हम लोग इसमें क्वेश्चन करना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हमारा बेसिक क्वेश्चन क्या है? Mister Ratan Tata started a business with cash 18 lakh rupees. Ratan Tata ने क्या किया है? बिजनेस स्टार्ट किया है। बिजनेस का नाम क्या है? टाटा जीएसटी। तो हम लोग क्या करेंगे इसमें, सबसे पहले डेबिट में क्या जाएगा? कैश, ठीक है। डेबिट में कैश क्यों जाएगा? क्योंकि जाने वाले को डेबिट कहते हैं। रतन टाटा के पास से पैसा जा रहा है, वो बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहे, बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। क्रेडिट में क्या हो जाएगा? मिस्टर रतन टाटा 18 लाख रुपए। क्यों sir mister Ratan Tata credit में क्यों हो जाएगा? क्योंकि मिस्टर रतन टाटा एक पर्सनल अकाउंट है, पर्सनल अकाउंट में गिवन देने वाले को हम लोग क्रेडिट करते हैं। तो पैसा कौन दे रहा है? रतन टाटा दे रहे हैं, ठीक है। लेजर किनके बनेंगे? रतन टाटा के बनेंगे। मिस्टर रतन टाटा नाम से एक लेजर बनेगा जिसका अंडर होगा कैपिटल अकाउंट और वॉचर हो जाएगा रिसिप्ट वॉचर, ठीक है। कोई डाउट नहीं है ना? देन हम लोग कहाँ जाएंगे? अकाउंटिंग वॉचर में जाएंगे, एंटर प्रेस करेंगे। किस में जाना था? Receipt voucher. F six press करेंगे, रिसिप्ट वॉचर में आएगा। क्रेडिट में कौन था? Mister Ratan Tata. Alt plus C press करेंगे, मिस्टर रतन टाटा टाइप किए, कैपिटल अकाउंट, एंटर एंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। अमाउंट क्या था? 18 लाख रुपीस। अब डेबिट में क्या हो जाएगा? कैश। कैश को सिलेक्ट करेंगे, एंटर एंटर करके इस एंट्री को कंप्लीट एंटर कर दिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है mister Ratan Tata deposit cash 16 lakh rupees into H D F C bank. Mister Ratan Tata क्या किए हैं? 16 लाख रुपए H D F C bank में डिपॉजिट किए हैं। तो डेबिट में क्या हो जाएगा? H D F C bank. क्यों? बैंक एक पर्सनल अकाउंट है, पर्सनल अकाउंट को पाने वाले को डेबिट कहते हैं। तो बैंक पैसा प्राप्त कर रहा है, पाने वाले को डेबिट, दैट्स वाई डेबिट हो जाएगा H D F C bank. Credit में क्या हो जाएगा? कैश, क्योंकि जाने वाले को क्रेडिट कहते हैं। क्रेडिट कैश एक रियल अकाउंट का मेंबर है, तो रियल अकाउंट में जाने वाले को क्रेडिट कहते हैं, इसलिए कैश क्रेडिट में। लेजर किसका बनेगा? H D F C bank का लेजर बनेगा। क्यों सर? क्योंकि H D F C bank first time आ रहे हैं। और अंडर क्या हो जाएगा? बैंक अकाउंट, क्योंकि एच डी एफ सी एक बैंक अकाउंट है। वॉचर कॉन्ट्रा, बैंक में अगर आप पैसा डिपॉजिट करते हो तो वो किस वॉचर में जाते हैं? कॉन्ट्रा वॉचर में। तो हम लोग टैली में जाएंगे, एफ फोर प्लेस करेंगे, कॉन्ट्रा वॉचर में आ गए। क्रेडिट में क्या हो जाएगा? कैश। कैश को सिलेक्ट करेंगे, कितना? 16 लाख रुपीज। डेबिट में क्या हो जाएगा? H D F C bank, alt plus C press करेंगे और एच डी एफ सी बैंक का लेजर बनाएंगे।
ठीक है, अंदर किसके जाएगा? बैंक अकाउंट के अंदर जाएगा। बैंक अकाउंट को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे आपसे डिटेल पूछा जाएगा, आप चाहे तो डिटेल फिल कर सकते हैं, अदरवाइज स्किप करके निकल सकते हैं। लेकिन जब आप रियल वर्क करेंगे तो सारे डिटेल को, जो जो डिटेल पूछा जाए सारे डिटेल को फिल करना है, ठीक है। अब एंटर एंटर करके अब इसमें पूछा जाए जो 16 लाख रुपए डिपॉजिट किए हैं वो उसके कितने कितने नोट है, आप चाहे तो इसको भर सकते हैं या फिर आप इसे स्किप करके बाहर निकल सकते हैं। ओके, अब एंटर एंटर करके इस एंट्री को एक्सेप्ट कर लिए। हम लोगों ने अभी तक दो क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया। आइए अब तीसरे क्वेश्चन पे। Mister Ratan Tata purchase furniture, पच्चीस हज़ार का फर्नीचर खरीदा है एंड इलेक्ट्रिकल फिटिंग बारह हज़ार का, मतलब अपने ऑफिस को जो खरीद बना रहे हैं उन्होंने उसमें फर्नीचर खरीदा पच्चीस हज़ार का और बारह हज़ार का इलेक्ट्रिकल फिटिंग कराया, मतलब लाइट वगैरह स्विच बोर्ड वगैरह सारे फिटिंग करवाएं, कहाँ कहाँ मेन कनेक्शन देना वो सारे इलेक्ट्रिशियन का काम करवाएं, ठीक है, बल्ब वल्ब वगैरह लगाए। डेबिट में क्या हो जाएगा? फर्नीचर। क्यों फर्नीचर हो जाएगा डेबिट में? फर्नीचर एक क्या है? संपत्ति है, सभी प्रकार के लॉस और एक्सपेंसेस डेबिट में जाते हैं, ठीक है। नॉमिनल अकाउंट का रूल है, सभी प्रकार के लॉस एंड एक्सपेंसेस डेबिट में जाते हैं। तो फर्नीचर क्या है? एक्सपेंस एक खर्च है। दूसरा डेबिट क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रिकल फिटिंग, जो बारह हज़ार के थे और फर्नीचर पच्चीस हज़ार के थे। दो डेबिट कैसे आए आप लोग समझे? पहला क्या था? फर्नीचर का अकाउंट बनेगा, दूसरा इलेक्ट्रिकल फिटिंग का। नेक्स्ट क्या है? कैश, क्योंकि सारे पेमेंट कैश से किए हैं। कैश कितना हो जाएगा? थर्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़, और कैश क्रेडिट में, क्योंकि कैश जा रहा है, जाने वाले को क्रेडिट। लेजर किनके किनके बनेगा? फर्नीचर और इलेक्ट्रिकल फिटिंग के। अंडर किसके जाएंगे? फिक्स्ड एसेट के अंदर जाएंगे। ओके, और वॉचर हो जाएगा पेमेंट वॉचर, क्योंकि भुगतान किया जा रहा है। एफ फाइव प्रेस करेंगे, डेबिट में क्या हो जाएगा? अल्ट प्लस सी प्रेस करेंगे, फर्नीचर, फर्नीचर का अंडर क्या हो जाएगा? फिक्स्ड एसेट। कंट्रोल ए से एंटर कर देंगे। कितने का प्राइस था फर्नीचर का? पच्चीस हज़ार रुपये। फिर से डी प्रेस करेंगे, दूसरा डेबिट हमारा अल्ट प्लस सी प्रेस करेंगे, इलेक्ट्रिकल फिटिंग, इलेक्ट्रिकल फिटिंग भी फिक्स्ड एसेट में ही जाएगा, समझे। इलेक्ट्रिकल फिटिंग कितने का था? बारह हज़ार रुपये के। अब क्रेडिट में क्या हो जाएगा? कैश हो जाएगा। अब एंटर एंटर करके इस एंट्री को कंप्लीट कर दिए, ठीक है। मैं थोड़ा फास्ट बता रहा, मतलब थोड़ा ही सा फास्ट बता रहा क्योंकि ये सभी क्वेश्चन हम लोग पहले कर चुके हैं, ठीक है। सर्विस ऑर्गेनाइजेशन में, ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन में बहुत बार पढ़ चुके हैं, एक बार नहीं बहुत बार। अगर आप सीधा जीएसटी से स्टार्ट करें तो कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं, लेकिन अगर आप प्रीवियस वीडियो भी देखते आते होंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? Fourth question, mister Ratan Tata issue a cheque of twenty five thousand to Goyal properties.
गोयल प्रॉपर्टीज को पच्चीस हज़ार का चेक इशू किया। किस लिए इशू किया? Toward security for rent office. मतलब जो ऑफिस ले रहे हैं मिस्टर रतन टाटा, उसका सिक्योरिटी के लिए पच्चीस हज़ार जमा कर रहे हैं और बता रहे हैं कि तीन हज़ार पर मंथ उसका क्या हो जाएगा, रेंट होगा। और रेंट स्टार्ट कब से होगा? एक अप्रैल से स्टार्ट होगा। मतलब रेंट पे कब करते हैं हम लोग? जब एक महीना कंप्लीट होता है तब। अभी स्टार्टिंग में मिस्टर रतन टाटा क्या कर रहे हैं, पच्चीस हज़ार सिक्योरिटी डिपॉजिट कर रहे हैं। अब जब अप्रैल का रेंट का पे करेंगे, मई में पेड करेंगे, ठीक है, जब एक महीना कंप्लीट हो जाएगा। डेबिट में क्या हो जाएगा? सिक्योरिटी डिपॉजिट। क्यों होगा सर सिक्योरिटी डिपॉजिट डेबिट में? सिक्योरिटी डिपॉजिट में पाने वाले को लोग डेबिट करते हैं, तो पा, पैसा प्राप्त कौन कर रहा है? गोयल प्रॉपर्टीज, मतलब सिक्योरिटी डिपॉजिट का पैसा वो प्राप्त कर रहा है, इसलिए सिक्योरिटी डिपॉजिट का हम लोग अकाउंट बनाएंगे। कितने का प्राइस रहेगा? पच्चीस हज़ार रुपये। और क्रेडिट क्या होगा? H D F C bank. H D F C bank credit में क्यों गया सर? क्योंकि चेक इशू किया गया। अगर चेक से पैसा कटता है तो सिंपली आपका बैंक अकाउंट से पैसा कट रहा है, इसीलिए क्रेडिट में बैंक अकाउंट गया है। तो H D F C bank क्या है? एक रियल अकाउंट है। रियल अकाउंट में जाने वाले को क्रेडिट करते हैं। H D F C bank क्या है? एक पर्सनल अकाउंट है। पर्सनल अकाउंट में देने वाले को क्रेडिट करते हैं। तो बैंक पैसा देगा ना, जब चेक को बैंक में डिपॉजिट किया करेगा गोयल प्रॉपर्टीज, तो बैंक उसको पैसा दे देगा, ये लीजिए आपका पैसा। लेजर क्या हो जाएगा? सिक्योरिटी डिपॉजिट का लेजर बनाएंगे और उसका अंडर क्या जाएगा? डिपॉजिट एसेट में जाएगा, ठीक है। Then voucher क्या हो जाएगा? पेमेंट वॉचर, क्योंकि भुगतान कर रहे हैं हम लोग पेमेंट वॉचर में ऑलरेडी। ये देखिए हमारा पेमेंट वॉचर। डेबिट में हमको अल्ट प्लस सी प्रेस करके सिक्योरिटी डिपॉजिट का एक लेजर बनाना होगा। सिक्योरिटी डिपॉजिट का लेजर बनाने के बाद उसको किसके अंडर जाएगा? डिपॉजिट एसेट के अंदर जाएगा, ठीक है। कंट्रोल ए से एक्सेप्ट ऑल कर लेंगे। कितना प्राइस है? ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। ओके, किससे दिया जा रहा है? By cheque means cash, H D F C bank से दिया जा रहा है, ठीक है। अब एंटर एंटर करके इस एंट्री को भी कंप्लीट कर देंगे। देखिए कितना सिंपल है, बस आप debit credit ledger under voucher समझ जाएं किसी क्वेश्चन का तो एंट्री करना चुटकियों का काम है। Next question, mister Ratan Tata purchase cellphone five thousand का एक सेलफोन खरीदा एंड पच्चीस हज़ार का एक कंप्यूटर खरीदा। नया नया ऑफिस स्टैब्लिश करे तो सारे जो इक्विपमेंट लगेंगे ऑफिस को रन करने के लिए वो सब अभी बेसिक पहले मंथ में खरीद रहे हैं। फ़ोन कॉलिंग अटेंड करने के लिए फ़ोन खरीद रहे हैं और बिजनेस को मेंटेन करने के लिए कंप्यूटर खरीद रहे हैं। डेबिट में क्या हो जाएगा? सेलफोन, ठीक है, सेलफोन और कंप्यूटर खर्च है, सभी प्रकार के खर्च एवं हानि डेबिट में जाते हैं, ठीक है। सेलफोन पाँच हज़ार का, पच्चीस हज़ार का कंप्यूटर। क्रेडिट में क्या हो जाएगा? कैश, क्योंकि जाने वाले को हम लोग क्रेडिट करते हैं, जा क्या रहा है? पैसा जा रहा है। लेजर किसके किसके बनेंगे? सेलफोन और कंप्यूटर, क्योंकि फर्स्ट टाइम आ रहे हैं। ओके, अंडर क्या हो जाएगा? फिक्स्ड एसेट, क्योंकि ये दोनों हमारा स्थायी संपत्ति है, जब तक बिजनेस चलेगा तब तक ये चलेगा, समझे, इसलिए इसको फिक्स्ड एसेट में रखते हैं। वॉचर पेमेंट, ओके, टैली में गए, पेमेंट वॉचर में ऑलरेडी है, तो सबसे पहले अल्ट प्लस सी प्रेस करेंगे, फ़ोन का एक लेजर बनाएँगे, किसके अंदर जाएगा? फिक्स्ड एसेट के अंदर, ठीक है। कंट्रोल प्लस ए करेंगे। प्राइस क्या है? फाइव थाउज़ेंड रुपीज़। Then फिर से डी प्रेस करेंगे, डेबिट आ गया, अल्ट प्लस सी प्रेस करेंगे और कंप्यूटर का लेजर बनाएँगे। कंप्यूटर भी किसके अंदर जाएगा? फिक्स्ड एसेट के अंदर जाएगा, ठीक है। कंप्यूटर कितने का था? पच्चीस हज़ार रुपये के थे। क्रेडिट में क्या हो जाएगा? कैश हो जाएगा, क्योंकि कैश से पेमेंट किया गया है। तीस हज़ार हमारा आ गया, पच्चीस हज़ार प्लस पाँच हज़ार इक्वल टू थर्टी थाउजेंड, और कैश हमारा थर्टी थाउजेंड जा रहा है। इंटर एंटर करके इस एंट्री को एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Mister Ratan Tata appointed following employees, मतलब कुछ एम्प्लॉय को अपॉइंट किए हैं। अब वो कौन कौन एम्प्लॉय है, आइए देखते हैं। नाम क्या है पहला? ममता शर्मा। ममता शर्मा जो क्या है, जिसका designation sales executive, designation means पद, कौन सा पद में वो काम करेगी, सेल्स एग्जीक्यूटिव का काम करेगी, उसका मंथली सैलरी फाइव थाउजेंड रुपीज़ है, ठीक है। दूसरा क्या है? राजेश संगवान, जो क्या है, एक सेल्समैन है और उसका सैलरी कितना है? तीन हज़ार रुपये। दूसरा क्या है? मनोज राठौर, जो एक अकाउंटेंट है, जैसे आप अकाउंटिंग का तैयारी कर रहे हैं, अभी टैली पढ़ रहे हैं, उसी तरह वो भी एक अकाउंटेंट है जिसका सैलरी थ्री थाउजेंड रुपीज़ है। बहुत कम सैलरी है। एक अकाउंटेंट की इतनी कम सैलरी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि पूरा बिजनेस का वो ट्रांजैक्शन संभाल रहा है। अगर वो ट्रांजैक्शन इधर से उधर किया तो बिजनेस का इकोनॉमी हिल सकता है, समझे? इसलिए अकाउंटेंट को कम मत समझिए। दूसरा कौन है? महेंद्र सिंह, जो क्लर्क है, और उसका प्राइस क्या है? दो हज़ार पाँच सौ रुपये। अब इसमें बात आया कि सर ठीक है, अब इसका एंट्री कैसे करेंगे टैली में? इसका कोई एंट्री नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अभी बात किया गया है, इंटरव्यू लिया गया इन चारों का, इसको सेलेक्ट किया गया, अभी सैलरी तो नहीं ना दी गई है। जब सैलरी दी जाएगी, ट्रांजैक्शन होगा, पैसा दिया जाएगा, तब जाके उसका एंट्री किया जाएगा, ठीक है। और हम लोग इससे पहले समझते थे कि पाँच हज़ार रुपये, आठ हज़ार रुपये सैलरी दी गई, अब किसको दी गई पता नहीं, लेकिन सैलरी दी गई। जब हम लोग सर्विस ऑर्गेनाइजेशन और ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन पढ़ते थे तब, लेकिन इस जीएसटी में हम लोग प्रॉपर समझेंगे कि पाँच हज़ार ममता शर्मा को, राजेश सवान को, मनोज राठौर को, महेंद्र सिंह को इंडिविजुअली सैलरी कैसे दी जाती है, वो हम लोग इस टैली में जीएसटी में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। सो डोंट वरी. नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, mister Ratan Tata purchase stationery in cash पंद्रह सौ। जब नया नया स्टॉक ऑफिस इस्टेब्लिश कर रहे हैं तो स्टेशनरी का जो जरूरत पड़ेगा ही, पेन पेपर सारे की जरूरत पड़ेंगे, तो स्टेशनरी खरीदे हैं। और स्टेशनरी क्या है, खर्च है, तो वो डेबिट में जाएगा, पंद्रह सौ रुपये का खर्च है। क्रेडिट में क्या हो जाएगा, कैश, क्योंकि कैश से दिया जा रहा है। लेजर किसके बनेंगे, स्टेशनरी के बनेंगे, क्योंकि स्टेशनरी पहली बार आ रही है। और अंडर किसके जाएंगे, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंडर जाएंगे। वॉचर हो जाएगा पेमेंट वॉचर, क्योंकि भुगतान किया जा रहा है। आइए टैली में जाएंगे, पेमेंट वॉचर में आ गए, डेबिट में क्या हो जाएगा, अल्ट प्लस सी, स्टेशनरी एक्सपेंसेस का एक लेजर बनाएँगे जो किसके अंदर जाएगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंदर जाएगा, ठीक है। कंट्रोल ए से इसको एक्सेप्ट ऑल कर लेंगे। कितने का है, पंद्रह सौ का क्या है, स्टेशनरी एक्सपेंसेस है। क्रेडिट में क्या हो जाएगा, कैश हो जाएगा। अब एंटर एंटर करके इस एंट्री को कंप्लीट कर देंगे। ये था हमारा seventh number question. And last question, eight number question, mister Ratan Tata transfer cash ten thousand into petty cash. अब आप सभी के दिमाग में आ रहा होगा एक डाउट कि सर पीटी कैश क्या होती है। सपोज मैं समझा, मैं आप लोगों को समझाता हूँ कि पीटी कैश क्या होती है। यह हमारा वॉलेट है, वॉलेट देख रहे हैं, वॉलेट में दो भाग होते हैं। क्यों हो दिए जाते हैं दो पार्टीशन? एक क्या होता है, मेजर अमाउंट रखते हैं, एक हम लोग माइनर अमाउंट रखते हैं। क्यों रखते हैं सर अपने वॉलेट में एक मेजर एक माइनर? मेजर अमाउंट वो रखते हैं जिसको जल्दी खर्च नहीं करना रहता, वो बाद के लिए, या फिर वो बड़े अमाउंट रहते हैं उसको बाद में खर्च करने के लिए, जब माइनर अमाउंट खत्म हो जाएँगे तब। सपोज करिए कि मुझे क्या करना, मार्केट जाना, मेरे पास दस हज़ार रुपये है, मुझे पॉकेट मनी मिली दस हज़ार रुपये, मुझे मार्केट जाना है सामान लाने के लिए, तो मैं क्या करूँगा, दो हज़ार वहाँ से निकाल लूँगा, अपने पैकेट में रखूँगा, मार्केट चला जाऊँगा। ये नहीं कि दस का दस हज़ार लेके चला गया मार्केट, नहीं, जितने की ज़रूरत है या फिर कुछ अंदाज में कुछ पैसा निकाल के दूसरे जगह रख देता हूँ ताकि वहाँ से हम लोग ट्रांजेक्शन करें तो ज़्यादा बेटर और ज़्यादा ईजी हो कैलकुलेशन के लिए। पीटी कैश एक तरह से पार्टीशन किया जाता है पैसों का कि मोटा मोटी रकम से कुछ पैसे निकाल लिए जाते हैं ताकि इस छोटे रकम से हम लोग जब ट्रांजैक्शन करेंगे तो ये मोटा मोटा अमाउंट रखा रहे, इस छोटे अमाउंट को ज़्यादा कैलकुलेशन ईजी बना सके, समझे। तो रतन टाटा ने क्या किया है, पीटी कैश डेबिट में जाएगा। सर पीटी कैश डेबिट में क्यों जाएगा? सर पीटी कैश एक पर्सनल अकाउंट है, पर्सनल अकाउंट में पाने वाले को डेबिट कहते हैं, पाने वाले को डेबिट, और कैश क्या है, रियल अकाउंट, रियल अकाउंट में जाने वाले को क्रेडिट कहते हैं। इसीलिए पीटी कैश टेन थाउजेंड डेबिट में जाएँगे और क्रेडिट में कौन हो जाएगा, cash ten thousand rupees. Ledger किसके बनेंगे, पीटी कैश के लिए बनेंगे, और अंडर किसके जाएँगे, कैश इन हैंड के अंदर जाएँगे, ठीक है। जो कैश के भी अंडर होता है वो भी कैश इन हैंड होता है, ठीक है। वॉचर कॉन्ट्रा वॉचर, अब कॉन्ट्रा वॉचर क्यों हुआ सर, क्योंकि ट्रांजैक्शंस हो नहीं रहे हैं, बस उसको पार्टीशन किया जा रहा है, जैसे हम लोग बैंक में कहते हैं उसी तरह इसमें कह रहे हैं, इसलिए कॉन्ट्रा वॉचर। एफ फोर प्रेस किए, कॉन्ट्रा वॉचर आ गया। अब क्रेडिट में क्या हो जाएगा, कैश, कैश कितना, टेन थाउजेंड रुपीज़, और डेबिट में क्या हो जाएगा, PT cash, alt plus C करेंगे, पीटी कैश का अकाउंट बनाएँगे और अंडर किसके जाएगा, कैश इन हैंड के अंदर जाएगा। कैश इन हैंड को सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल ए से एक्सेप्ट ऑल करेंगे और एंटर एंटर करके इस एंट्री को कंप्लीट कर देंगे। ये था हमारा आज का एंट्री। अब स्केप की से हम लोग बाहर जाएंगे और डिस्प्ले में जाके आज का डे बुक देखें कि आज के दिन में हम लोग क्या क्या एंट्री किए हैं। नीचे गए डे बुक में एंटर किए, ये हमारा डे बुक बता रहा है। टोटल आज हम लोग सेवन या एट किए हैं, तीन तीन छः एक सात। सर आपने तो आठ क्वेश्चन पढ़ाया था, यहाँ तो सात क्वेश्चन दिख रहे हैं, ऐसा कैसे सर? एक क्वेश्चन कहाँ गया? एक क्वेश्चन वह है जो मैं दिखाता हूँ। एक क्वेश्चन ये है, ये जो अपॉइंट किया गया एम्प्लॉयज़ को, इसका तो एंट्री हम लोग किए नहीं, क्योंकि इसका तो अभी सिर्फ बात किया गया, अपॉइंट किया गया, जब सैलरी दी जाएगी तब इसका एंट्री करेंगे। इसीलिए टोटल एंट्रीज कितने हैं, सेवन है। ये सही है सभी आपके डिटेल वाइज एंट्री की आज के दिन में डे क्या है, एक अप्रैल 2022 में हम लोग इतने सारे ट्रांजेक्शन्स हुए हैं, ठीक है। आप चाहे इसे प्रिंट कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, ठीक है। स्केप की से बाहर जाएंगे और ट्रायल बैलेंस देखेंगे। ट्रायल बैलेंस में एंटर करेंगे, alt plus F one press करेंगे, डिटेल वाइज देखेंगे। कैपिटल अकाउंट हमारा कितना था, अट्ठारह लाख रुपए, ठीक है। रतन टाटा के पास कितना है अभी, अठारह लाख रुपए है। फिक्स्ड एसेट अभी कितने हैं, सिक्सटी सेवन थाउजेंड के टोटल फिक्स एसेट है। अभी जितने फिक्स एसेट खरीदे हैं, computer, electronic fitting, furniture, phone, ये टोटल मिला के सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ खर्च हुए हैं, ठीक है। करंट एसेट कितने हैं, डिपॉजिट एसेट मतलब पच्चीस हज़ार रुपया जो सिक्योरिटी डिपॉजिट दिए थे रेंट के लिए। कैश इन हैंड में कितने हैं, one lakh thirty one thousand five hundred rupees. And bank account में कितने हैं, fifteen lakh seventy five thousand rupees. Indirect expenses कितने हुए, पंद्रह सौ रुपये के इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हुए। हमारा ग्रैंड टोटल कितना है, ये रहा हमारा ग्रैंड टोटल, अट्ठारह लाख रुपए हमारा ग्रैंड टोटल है, ठीक है। तो आप भी जब अपने कंप्यूटर में प्रैक्टिकल कर रहे हो इस वीडियो को देखने के दौरान, तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स, ये सभी डेटाज को मैच करेंगे और प्रैक्टिकल को अच्छे से करेंगे। तो आज के लेक्चर के लिए इतना ही। लेक्चर बहुत लंबा बन गया क्योंकि GST समझाया, सिलेबस समझाया, फिर एंट्रीज को समझाया। एंट्री कोई खास नहीं थी, जो पहले हम लोग किए वही एंट्री की है। अभी तक कोई GST का रूल नहीं आया है। GST का रूल आगे आएगा, अगला मंथ की या फिर एक दो मंथ के बाद GST का रूल आएगा, क्योंकि अभी जब नया नया कंपनी स्टार्ट होता है तो कंपनी को पहले स्टैब्लिश किया जाता है, then GST को स्टार्ट किया जाता है। इसलिए घबराइए नहीं कि सर आप GST बोल के वही रेगुलर क्वेश्चन करा दिए, GST कहाँ है इसमें? तो GST आएगा, रुको जरा, सब्र रखो, सब मिलेगा, धक्का मुक्की नहीं। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching my videos.